नमस्कार, Prabhu ki kripiya में आप सभी का स्वागत है। आप सब कैसे हैं हमें कमेंट बॉक्स में बताएं। यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। कहाँ हुआ था श्री राधा रानी का जन्म और उनका विवाह? क्या राधा रानी Shree Krishna की मामी थी या पुत्र वधू थी? तो चलिए शुरू करते हैं। राधा रानी का जिक्र महाभारत में नहीं मिलता, भगवत पुराण में भी नहीं मिलता। राधा का जिक्र पद्म पुराण और ब्रह्म वैवर्त पुराण में मिलता है। पद्म पुराण के अनुसार राधा वृषभानु नामक गोपी की पुत्री थी। ब्रह्म वैवर्त पुराण के अनुसार राधा Krishna की मित्र थी और उनका विवाह रपाण, रयान अथवा अयन घोष नामक व्यक्ति के साथ हुआ था। कुछ विद्वान मानते हैं कि राधा जी का जन्म यमुना के निकट स्थित रवल ग्राम में हुआ था और बाद में उनके पिता बनारस में बस गए, लेकिन अधिकतर मानते हैं कि उनका जन्म बनारस में हुआ था। राधा रानी का विश्व प्रसिद्ध मंदिर बनारस ग्राम की पहाड़ी पर स्थित है। बनारस में राधा को लाडली कहा जाता था। ब्रह्मवैवर्त पुराण के अनुसार राधा Shree Krishna की मामी थी, क्योंकि उनका विवाह Krishna की माता यशोदा के भाई रयाण के साथ हुआ था। ब्रह्मवैवर्त पुराण के अनुसार राधा को Krishna की पुत्री सिद्ध की गई है। राधा का पति रयाण गोलोक में Shree Krishna का अंशभूत गोप थे, अतः गोलोक के रिश्ते से राधा Shree Krishna की पुत्र वधू हुई। माना जाता है कि गोकुल में रयाण रहते थे। मतलब यह है कि राधा का Shree Krishna से पिछले जन्म का भी रिश्ता था। यह भी है कि उन्हें लक्ष्मी का रूप भी माना जाता है। तो आप सबको ये वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में बताएं और इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। तब तक के लिए जय श्री राधे कृष्णा।